रिवल्ट की स्टेटजी की बात करें, तो ये स्टेटजी बनाई गी थे रनोजी, बापू एंट अजी मुलाग खान के दवारा लंदन में, और ये डिसाइड किया गया था कि 31 में 1857 को हम ये रिवल्ट स्टार्ट करेंगे, लेकिन ये रिवल्ट 31 में 1857 से पहले ही 10 में 1857 को शुरू हुआ, और ये ही एक मुखे रिवल्ट का फेल होने का, और उस समय कि अगर हम बात करें, तो ब्रिटेन का पीम जो था, वो था पॉंस्ट्रंग, और गुवर्नर जर्नल था बारत में, लॉर्ड कैनिंग, और उस समय ब्रिटिश क्रौन को था, क्वीन विक्टोरिया मुगल एमपरेर की बात करें, तो हम सब जानते हैं, बहादूर शाह जफर, और बहादूर शाह जफर का सेनापती को था, वो था बक्त खान, ठीक है, अगर ब्रिटिश आर्मी चीफ की बात करें, तो वो था जार्ज एनिसन, ठीक है, लेकिन जब रिवल्ट शुरू होता है तो जॉर्ज एनिसन की जगा, कोलिन कंबल को निउक्त कर दिया जाता है, 1857 का रिवल्ट जो था, ये काफी फेमस था, ठीक है, काफी परसीट था, और बहुत सारी बुक्स जो थी वो इसमें लिखी गी, आईए तो कुछ इंपोर्टन बुक्स के बारे में डिसकस करते हैं, 1857, S.N. Senke Dwara, The War of Independence by V.D. Savarkar, The Suppoy Mutiny of Rebelline of 1857, R.C. Majooddar, and OIT and Un-British Rule in India by Dada by Naruchi.